राधे राधे। कार्तिक मास का महीना चल रहा है, आप सभी स्नान और व्रत कर रहे हैं। इसके साथ साथ ही हमें इन कहानियों को भी ज़रूर सुनना चाहिए। इन कहानियों को सुने के बिना जो व्रत का फल है वो पूरा नहीं मिलता। आज हम आपको इल्ली और गुन की कहानी सुना रहे हैं। बहुत पुराने समय की बात है, एक इल्ली और घुन रहता था। कार्तिक मास आया और इल्ली बोली, घुन आयो आओ हम कार्तिक नहाएं। तो घुन बोला, तू तो गोरी पड़ी है, तू ही नहा ले, मैं तो मो मेरा तो मो, मोठ बाजरा पड़ा है, मैं नहीं नहाऊंगा। मैं तो हरे हरे बाजरे का सीटा खाऊंगा, ठंडा ठंडा पानी पीऊंगा, तू ही जा, तू ही नहा ले। बाद में इल्ली तो राजा की लड़की के पल्ले लग कर चली गई और वह नहा ली और गुन नहीं गया और वह नहीं नहाया। कार्तिक मास समाप्त होते ही दोनों मर गए। बाद में इल्ली के कार्तिक नहाने के कारण उसको राजा के घर उसका जन्म हुआ और ग्रीन घुन राजा का गधा बन गया। जब बेटी का विवाह हुआ, साया निकलवाया गया तो विवाह का दिन निकल गया और ससुराल जाने के लिए विदा करने लगी तो बेटी की बैलगाड़ी रुक गई। तो राजा रानी बोले कि बैलगाड़ी क्यों रुक गई, तुझे जो चाहिए मांग ले। तब लड़की बोली, जे गधा मुझे चाहिए। वह बोले, जे गधा छोड़, इससे ये मत लेके जा और तू चाहे जितनी मर्जी धन दौलत ले जा। परंतु वह नहीं मानी और कहा, मुझे तो यही गधा चाहिए। तो ये गधा रथ के साथ बांध दिया। जब साथ बांध दिया तो वह फुदक फुदक कर भागने लगा। तब लड़की महल में जाने लगी तो उसे सीढ़ी के नीचे बांध दिया। जब सीढ़ी उतरने लगी तो गधे ने कहा, ए सुंदरी, ए लड़की, थोड़ा सा पानी पिला दे। तब उसने पहले कहा, आ नहा ले। तब तूने कहा था कि मैं बाजरा खाऊंगा, ठंडा ठंडा पानी पीऊंगा। तो आपस की ये बात दरानी जेठानी ने देख लिया तो देवर को सिखा दिया कि तू क्या जादूगरनी लाया है, तेरी रानी तो जानवर से बात कर रही है। तो वह बोला कि जब तक मैं अपने कानों से नहीं सुनूंगा मैं नहीं मानूंगा, आंखों से नहीं देखूंगा मैं नहीं मानूंगा। दूसरे दिन वह चुप कर बैठ गया और क्या देखता है कि रानी महल से नीचे उतरती है और फिर वही बात बोली। तो रानी ने जवाब दिया। तब वह तलवार निकाल कर खड़ा हो गया और बोला, तू जानवर से क्यों बात कर रही है? तो बता दे, नहीं तो तलवार से मार दूंगा। तब रानी ने कहा कि औरत का भेद मत खोलो। तब राजा ने कहा, तू मुझे पूरा सच बता। तब रानी ने कहा कि पिछले जन्म में मैं तो इल्ली थी और ये घुन था। तब मैंने कहा था कि घृण आओ हम कार्तिक नहा लें, पर ये नहीं नहाया और मैं नहा ली। मेरे नहाने के कारण मैं राजा के पल्ले में लग कर नहाई तो राजा के गरम घर में जन्म लिया, इसलिए मैं तो पिछली बात कर रही थी। ये बात सुनकर राजा ने कहा कि कार्तिक में नहाने का इतना फल। तो रानी ने कहा कि कार्तिक के नहाने से मैं आपके घर में राजपाट कर रही हूँ। तब राजा ने कहा, इतना फल है तो हम दोनों अब जोड़े से नहाएंगे और बहुत दान पुण्य करेंगे, जिससे आगे हमें और ज़्यादा सुख मिलेगा। दोनों जने कार्तिक नहाने लगे तो राजा के घर में बहुत धन संपत्ति हो गई। हे कार्तिक महाराज, जैसे इल्ली को सुख दिया वैसे सबको सुख देना, जैसे गुण को किया वैसा किसी के मत करना। जो ये कहानी सुन रहा हो, पढ़ रहा हो, उस पर अपनी सब उसको सभी खुशियां प्राप्त हो। राधे राधे। आपको अगर मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और अपने कमेंट में राधे राधे ज़रूर लिखें।